तो प्रॉब्लम बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे हम जैसे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम अपने अकाउंट को फाइंड करने जाते हैं। एग्जांपल मुझे email से फाइंड करना है तो यहाँ पे Find account के नीचे एक ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा email आईडी हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो email address डालने के बाद यहाँ पे Find account पे क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करते फ्रेंड्स यहाँ पे आ जाता है No account found का प्रॉब्लम। अब यही सेम प्रॉब्लम आपको भी आ रही है एंड आप अपने Facebook account को रिकवर करना चाहते हो, अपने अकाउंट को फाइंड करना चाहते हो तो बिल्कुल इजी तरीके से अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हो। अब ये कैसे करें वही आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो देखते देखते कोई भी प्रॉब्लम आती है तो पहले तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो को लाइक तो करना ही चाहिए। ओके, तो करते start video without any wasting your time. पहली बात एंड पहला सोल्यूशन यही कि फ्रेंड्स यहाँ पे हम जैसे ही यहाँ पे अपना अकाउंट फाइंड करने जाते हैं तो फ्रेंड्स हमें कभी-कभी अपना email ही पता नहीं होता है, वो कंफर्म मतलब हम गलती से गलत email डाल देते हैं। अब गलत email डालने के बाद Find account पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है No account found, या फ्रेंड्स उस email आईडी को किसी ने चेंज किया होगा तो वो भी आप यहाँ पे पहले तो चेक करिए। उस स्थिति में भी फ्रेंड्स आपको No account found का ऑप्शन आ सकता है। अगर काफ़ी दिन पहले मतलब फ्रेंड्स 90 दिन से पहले उस आईडी का email चेंज किया तो उस स्थिति में फ्रेंड्स No account found का आपको एरर आ सकता है। अगर ये एरर आपको आ रहा है एंड इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करना चाहते हो एंड अपने आईडी को आप लॉगिन करना चाहते हो तो सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, ये एरर आ रहा है यहाँ पे ओके पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैक आ जाइए। बैक यहाँ पे फिर से सब बताता हूँ मैं यहाँ पे। अब यहाँ पे जैसे फ्रेंड्स आप अपने लॉगिन पेज पे आएंगे फेसबुक के, तो यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन है फॉरगेट पासवर्ड, मतलब सिंपली इसी ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले पहला तरीका ये कि यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो आपका mobile number है वो डालिए। ओके, आपका mobile number डाल के यहाँ पे आप अकाउंट को फाइंड कर सकते हैं, जिससे फ्रेंड्स वो ही अकाउंट आपको मिल सकता है फिर से। एग्जाम्पल मैं अपना mobile number मैंने यहाँ पे डाल दिया, अब मैं यहाँ पे Find account पे क्लिक कर दूंगा। तो क्लिक करने के बाद उस मोबाइल के रिलेटेड जितने भी अकाउंट अभी तक बनाए हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ से आप अपने अकाउंट को फाइंड कर सकते हो। एग्जाम्पल फ्रेंड्स ये टॉप का अकाउंट मेरा है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करने के बाद बस यहाँ पे आपके सामने एक्सेस आ जाएगा, टेक्स्ट का आ सकता है या व्हाट्सअप का आ सकता है। मेरे सामने व्हाट्सअप का आ गया। अब मैं सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करके व्हाट्सअप पे कोड ले सकता हूँ। मतलब फ्रेंड्स मुझे एक कोड आ जाएगा, आप देख सकते हैं व्हाट्सअप ओपन करके भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मुझे कोड आ गए, इस कोड को मैं बड़ी आसानी से यहाँ पे कॉपी कर सकता हूँ। तो कोड कॉपी करने के बाद पेस्ट करने के बाद यहाँ पे बस कंटिन्यू पे क्लिक करना है एंड नया पासवर्ड सेट करना है। सेट करने के बाद लॉगिन करने के बाद बड़ी आसानी से यहाँ पे आपका आईडी आपको मिल जाएगा। मतलब आपके आईडी को यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम के। फिर भी प्रॉब्लम आ रही है एंड आपके अकाउंट को आप फाइंड नहीं कर पा रहे हो, तो इस स्थिति में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, नीचे वही ऑप्शन आपको मिल जाता है सर्च बाय email इंस्टेड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे email address डालने का ऑप्शन दिया है, बट डोंट वरी, यहाँ पे आप अपना नाम भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। मतलब जो आईडी आप रिकवर करना चाहते हो उसका यूज़र नेम या नेम यहाँ पे आप डाल सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं अपना नेम यहाँ पे डाल देता हूँ आपको दिखाने के लिए। नेम मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब मैं यहाँ पे फाइंड अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे सामने आईडी आ गया है, बट यहाँ पे एक गलत आईडी आ गया है। अब ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स आप क्या कर सकते हो, पहले यहाँ पे कोई और Facebook account पहले आपको लॉगिन कर लेना है। एग्जाम्पल में फ्रेंड्स कोई और Facebook account यहाँ पे लॉगिन करता हूँ अपना ही। तो ये Facebook account मैंने यहाँ पे लॉगिन कर दिया। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सर्च बार पे क्लिक करना है एंड जो भी आईडी आप रिकवर करना चाहते हो उसका नाम यहाँ पे बस आपको सर्च करना है। तो फ्रेंड्स आईडी मुझे मिल गई, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको उसके आईडी के मतलब उस आईडी के प्रोफाइल पे आना है, थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है एंड फ्रेंड्स उसका जो प्रोफाइल लिंक है वो आपको कॉपी कर लेना है। मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्रोफाइल नेम भी शो हो जाएगा एंड साथ में जो आईडी का यूज़र नेम है वो भी शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स प्रोफाइल लिंक कॉपी करने के बाद यहाँ से आईडी को आपको लॉग आउट कर लेना है। ओके, लॉग आउट कर लिया। तो लॉग आउट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फिर से log in into another account इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सर्च बाय email इंस्टेड इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे आ जाना है एंड जो प्रोफाइल लिंक हमने कॉपी की थी वो बस यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट आपने कर दी। अब यहाँ पे फाइंड अकाउंट पे क्लिक कर लेना है फ्रेंड्स। क्लिक करते फ्रेंड्स वो आईडी आपके सामने आ जाएगा, उसका एक्सेस भी आपको शो हो जाएगा। यहाँ पे ट्राई अनदर वे इसके ऊपर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो उस आईडी में जो जो भी लिंक है, email address भी आप चेक कर सकते हो कौन सा लिंक है। यहाँ पे स्टार्टिंग के एंड के अक्षर आपको दिख जाएगी। तो यहाँ पे कंफर्म कर लीजिए यही email आईडी आपके पास है जो आईडी से लिंक है। नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, और भी कई सारे सॉल्यूशन है। email आईडी आपको पता चल गया। अब क्या करना है फ्रेंड्स, email आईडी के मतलब सेकंड वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करके फ्रेंड्स यहाँ पे आईडी को रिकवर कर सकते हो, या सी मोर का यहाँ पे ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप एसएमएस भी चेक कर सकते हैं। एसएमएस के द्वारा भी अपने आईडी को आपको रिकवर करना है। mobile number ये आपके पास है तो इस पर टिक करके कंटिन्यू पे क्लिक करके पासवर्ड को रीसेट कर सकते हो। मैं email के द्वारा बता देता हूँ। अब मैं सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करते उस वाले email आईडी मुझे तो पता चल गया अब email आईडी कौन सी है। मैं यहाँ पे जीमेल ओपन करता हूँ। तो जीमेल ओपन करते फ्रेंड्स इस तरह का email आपको आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स ओटीपी आ जाएगा, तो यहाँ से ओटीपी कॉपी कर सकते हैं या चेंज पासवर्ड पे क्लिक करके यहाँ से पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। बट मैं यहाँ से पासवर्ड चेंज करूँगा क्योंकि यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली पासवर्ड चेंज करने में। अब ओटीपी मैंने डाल दिया। अब मैं यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ओके, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, बस यहाँ पे पासवर्ड सेट करना है, आपका आईडी तुरंत लॉगिन हो जाएगा विदाउट एनी प्रॉब्लम के। फिर भी फ्रेंड्स अपने आईडी को आप फाइंड नहीं कर पा रहे हो या फ्रेंड्स जो आपके एक्सेस है वो पूरी तरह से बदल गए हैं, हैकर ने पासवर्ड चेंज किया है, आपका email address phone number change किया है, तो आई बटन पे अलग सा वीडियो उससे भी चेक कर सकते हो। फिर भी प्रॉब्लम आ रही है एंड और कोई वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वीडियो हेल्प लगता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर सकते हो। बस सब्सक्राइब करने के बाद बस कमेंट जरूर करना फ्रेंड्स। ओके, अब जाते जाते फ्रेंड्स किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है तो आई बटन पे और वीडियोज़ है एंड स्क्रीन के ऊपर की भी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। यहाँ पे कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.